तो आई ये इस टॉपिक की बात कर लेते हैं। टॉपिक का नाम है माइक्रोब्स एज बायो फर्टिलाइजर के तौर पे कैसे इस्तुमाल कर सकते हैं। तो द्यान से समझेगा यहां पे सबसे पहले एक वर्ड में आपके सामने लिख रहा हूं। फर्टिलाइजर फर्टिलाइजर बेसिकली एगरिकल्चर में इसलिए यूज किया जाता है कि अगर किसी न्यूट्रियंट की डेफिशेंसी हो रही हो तो उसे फुल्फिल करने के लिए हम फर्टिलाइजर का इस्तमाल कर सकते हैं। मतलब हम फर्टिलाइजर को किसले यूज करते हैं एक न्यूट्रियंट सोर्स के तौर पर यूज करते हैं। और क्या कर सकते हैं हम स्वाइल की फर्टिलेटी को बढ़ा के हम प्लांट की ग्रोथ और डेवलपमेंट को बैटर कर सकते हैं। अब ज्यादा तर जो फर्टिलाइजर्स अग्रिकल्चर में यूज किये जाते हैं कन्वेंशनली वह सारे के सारे फर्टिलाइजर्स क्या हैं सिंथेटिक होते हैं। और यह सन्थेटिक फर्टिलाइजर्स केमिकल के बने होंगे यह यह केमिकल से बने होते हैं। ठीक है और न्यूट्रिंट्रिंट चुल्द होते हैं जैसे अगर आपको खेत में नाईटरोजन को बढ़ाना है तो आप यूरिया का इस्तमाल करें आप पोटाश को इस्तमाल कर सकते हैं ठीक है तो वहाँ पे जो न्यूट्रियंट कम हो रहा हो आप उस फर्टिलाइजर को आप लगा दें वहाँ पे लेकिन दिक्कत यह है बेटा कि जादतर जो किसान है उन्हें पता ही नहीं होता कि उनके फिल्ड में जहां पे वो खेती कर रहे हैं उसमें डेफिशेंसी इस न्यूट्रियंट की है तो जिस nutrient की deficiency है पहले उसे पता किया जाए उसके बाद fertilizer का इस्तमाल किया जाए तो ज़्यादा बहतर होगा लेकिन वो ऐसा नहीं करते हैं वो ना सॉयल टेस्ट कराते हैं वो क्या है एक भेड़ चाल है अगर बराबर वाला खेत वाला nitrogen लगा रहा है यूरिया लगा रहा है तो दूसरा farmer भी देखेगा भाई मैं भी काम कर लेता हूं मैं भी ले आता हूं एक दो जो है बोरी और मैं भी यूरिया लगा देता हूं खेतों मैं तो ऐसी condition में किसी nutrient की कमी ना हो और उस nutrient को जब्रदस्ती उसमें डाल दिया जाए तो क्या होगा plant के अंदर toxicity हो जाएगी जिससे plant की growth अच्छी नहीं होगी अब गलती मैं यह कहूं कि सानुकी भी पूरी नहीं है क्यों पूरी नहीं है कि बेटा जब हमारी देश में green revolution नहीं हुआ था तो उससे पहले हमारी देश में जो खेतों की पैदावार थी वह बहुत कम थी जब pesticide का और fertilizer का और in chemical synthetic product का चलन आया तो drastically yield में बहुत ज्यादा इजाफा हुआ हुआ आप इस बात को ऐसे समझ सकते हैं कि आप खूब मेहनत कर रहे हैं आपके number नहीं आ रहे लेकिन कोई गलत तरीका जो है वह आपको बता दिया गया कि आप इसे short term use करें आप अच्छे number ला सकते हो लेकिन आप उसे हमेशा use करने लग जाए अब यह जानते हुए कि वह गलत है लेकिन आपको क्या लत लग चुकी है अगर इससे करके ऐसे number आ रहे तो क्यों ना करा जाए अब वही बात हो गई farmers के साथ भी है कि जब revolution हुई तो इन्हें बहुत फायदा मिला तो subconsciously यह बात उनके मन में घर कर गई कि बिना इन fertilizer के या chemical pesticides के या chemical खाद के हम खेती नहीं कर सकते हैं अब उससे क्या हुआ कि एक तो prolonged अगर आप उन fertilizer को खेत में ज्यादा इस्तेमाल करोगे तो toxicity हो जाएगी plant की growth अच्छी नहीं होगी पैदावार आपको अच्छी नहीं मिलेगी और chances यह बनेंगे कि वो जो जमीन है वो pollute हो जाएगी बीमार हो जाएगी और barren भी हो सकती है वो अपनी fertility को lose कर सकती है तो ऐसी condition में क्या alternate निकाला जा सकता है मैंने क्या बोला कि जो synthetic chemical fertilizer है इनका क्या-क्या नुक्सान है इनसे एक तो plant के अंदर toxicity होती है अब यह नहीं कह रहा हूं कि toxicity जब्रजस्ती ऐसे हो जाएगी अगर उस खेत में उस nutrient की कमी और आपने डाली तो fulfill हो गई लेकिन कमी नहीं थी आपको पता ही नहीं है आप scientific तरीके से खेती नहीं कर रहे तो उस time पे अगर आप जब्रजस्ती उस nutrient को उसके अंदर उड़े ले जा रहे हैं तो वहाँ पे toxicity होगी भाई plant को दूसरा यहाँ पे क्या होगा दूसरा यहाँ पे यह होगा कि वह जमीन या वह स्वाइल फर्टाइल नहीं रहेगी बंजर जमीन हो जाएगी बेटा वह आप यह समझे कि बड़े इसके लॉंग तर्म बड़े कंदे एफेक्ट्स हैं तो इसका alternative क्या हो सकता है तो इसका alternative य यह है कि या तो आप मैनियूर का इस्तमाल करें मतब काव या बफैलो डंग है उसको आप बहुत लॉंग टर्म तर डिकंपोस करवाएं या वर्मी कंपोस्टिंग करवाएं और उसको आप खेत में डाले तो वहाँ पे प्लांट जो प्लांट को ग्रोथ के लिए न्यूट् माइक्रो और्गनिज्म को ही क्यों ना इस्तमाल कर लें जो सॉइल के अंदर फर्टिलिटी को बढ़ा दें हम उन माइक्रो और्गनिज्म को ही क्यों ना इस्तमाल कर लें जो क्या कर दें जो न्यूट्रियंट को फुल्फिल कर दें या उस सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ा सकते हूं उन्हें हम बायो फर्टिलाइजर कहते हैं और इन बायो फर्टिलाइजर में सबसे पहली केटिगरी जो हमें पढ़नी है बेटा वो है बैक्टीरिया की की bacterias में कौन-कौन से bacteria हैं जिनका नाम आपको याद रखना होगा जो क्या कर सकते हैं fertility को बढ़ा सकते हैं तो सबसे पहला नाम है अगर मैं bacteria में पहले symbiotic bacterias की बात कर ले रहा हूं तो symbiotic bacteria में rhizobium एक bacteria है जो symbiotically associated होता है सारे legume plants के साथ में तो इन legume plant की roots के साथ में associated होके वहाँ पे क्या करता है root nodule बना लेता है और ये क्या करता है वहाँ पे root nodule में ये environmental nitrogen को nitrogen को free nitrogen में convert करता है और इस free nitrogen का इस्तमाल किया जा सकता है इस free nitrogen का इस्तमाल किया जा सकता है किस चीज में बिटा इस free nitrogen का इस्तमाल plant खुद absorb करके अपनी growth and development में यूज़ कर सकते हैं तो ये rhizobium bacteria क्या था इनको आप legume plant के लिए इस्तमाल कर सकते हैं तो इसे कैसे इस्तमाल किया जाए लेकिन आप क्या कर सकते हो इन rhizobium के solutions को या तो उस crop को लगाने से पहले उनके seeds को उस solution में सोक करवा के और overnight रखके फिर अगले दिन उन्हें बोदे तो वहां पे उन इसे साथ में associated वह बैक्टिरिया वहां पे जब बनेगी तो उनके रूट के साथ में शुरुआत्सी वह process अच्छा हो जाएगा और शुरुआत्सी फर्टिलिटी उस खेत की बनी रहेगी और वहां पे केटिगरी में कुछ ऐसे भी बैक्टिरिया हैं जो फ्री लिविंग होते हैं जो फ्री लिविंग बैक्टिरिया हैं और यहां पे फ्री लिविंग बैक्टिरिया में आपको नाम याद रखना है दो का एक है एजोटो बैक्टर और दूसरा होता है एजोस्पाइरिलम एक हो यूज़ कर सकते हो इसके लिए ये भी दोनों आपको nitrogen fixation में काम करेंगे ये भी nitrogen fixation करने का काम कर सकते हैं और nitrogen fixation करके वहाँ पर क्या करेंगे ये soil की fertility को बढ़ा देंगे ठीक है जी soil की fertility को बढ़ाने का काम करेंगे अब इसी तरहीके से जैसे आपने bacteria में rhizobium को और azotobacter azosp parallelism को इस्तमाल किया इसी तरीके से आप fungus को भी यूज़ कर सकते हैं ठीक है इसी तरीके से आप fungus को भी इस्तमाल कर सकते हैं तो वह fungus कौन सी है तो आपने पढ़ा होगा कभी class 11 में chapter 2 के अंदर माइकोरिजा नाम का topic तो वही माइकोरिजा हमें यहां पर पढ़नी है माइकोरिजा क्या होता है जितने भी higher plants है उन higher plant की roots उन higher plant की roots के साथ में उनकी roots के साथ में fungus का अच्छा उस fungus का जीनस दे रखा है glomus genus की वो fungus होगी glomus genus की वो fungus होगी इनका symbiotic association होता है इनका symbiotic association होता है और ये दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे benefit देंगे कैसे रहेंगे क्या करेंगे ध्यान से समझना मेरी बात है बहुँ सपोस करिए ये भाई कोई plant था उसकी roots थी अब ये root ठीक है यहाँ पे ठीक ठाक थी लेकिन यहाँ पे क्या किया इस माइको रिजा या fungus association ने इन roots के साथ में मिलके इस तरीके के यह हाइफल network बना दिये यह हाइफीज बन गई और यह हाइफीज ने एक्ट करना शुरू कर दिया as root hair मैंने क्या बोला यह तो plant की natural roots थी और यह जो थी यह हाइफी थी इसकी fungus की आप जानते हो ना थिन सिलेंडर स्ट्रक्चर हाइफी मिलके माइसीलियम मनाते हैं तो वह हाइफी का network है यह जो roots के साथ में बन गया और यह हाइफी अब किस तरीके से act करने लग रही है यह root hair के तौर पर करने लग रही है तो आप एक बात बताईए बिना हाइफी के root का surface area कितना था या कितना absorption कर सकती थी और अब देखिए कितना बड़ा एक network सा बन गया जिससे यह ज़्यादा से ज़्यादा nutrients को absorb कर पाएंगी तो एक तो एक तो यह जो fungus की हाइफी थी इसके साथ में वो यहाँ पे phosphorus का absorption बहुत जादा करवाती है इसका phosphorus का absorption यहाँ पे बहुत जाधा करवाती है एक तो it help in absorption absorption of phosphorus to the plant दूसरा यह क्या काम कर सकती हैं जो फंजाई हैं एक तो इन्होंने फॉस्फोरस का absorption बढ़ा दिया दूसरा ये काम क्या करेंगे बेटा ये इन प्लांट्स को tolerant बनाती हैं सेलिनिटी और ड्रॉट के लिए मतलब आप सपोज करिये कहीं पर पानी की कमी है जमीन में तो जमीन में अगर पानी की कमी होगी तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है बेटा जिनकी रूट हेर जादा डीपर होते हैं वहाँ पे वह थोड़ी बहुत अमाउंट में वाटर को अब्सॉर्ब कर सकते हैं तो ये एब्सॉर्ब करवाया एब्सॉर्ब करवाया फॉस्फॉरस को फॉस्फॉरस को दूसरी चीज यहां पर क्या करवाई गई बेटा दूसरी चीज यहां पर क्या करवाई गई इसने टॉल्रेंट बना दिया इसने टॉल्रेंट के लिए और तीसरा काम क्या किया रूट के उपपर आके ऐसा भी तो हो सकता है कि कोई बैक्टिरिया या रूट पैथोजन अटेक करें तो यह क्या कर सकता है उस प्लांट को प्रोटेक्ट कर सकता है इससे रूट पैथोजन से यह रूट पैथोजन से भी प्रोटेक्ट कर सकता है उसे रूट पैथोजन से भी उस प्लांट को प्रोटेक्ट करने का काम पंजाई कर सकती है बस इंटर्न उसको पंजाई को इस प्लांट से क्या चाहिए वह इंटर्न बस इसको चाहिए फूड कार्बो हाइडरेट रिच फूड लेके तीन काम कर देता है इस प्लांट के लिए फॉस्फोरस का अब्जॉप्शन करना डॉट एंट सॉलिनिटी से टॉलरेंट बना देना और उसको रूट पैथोजन से बचा लेना ठीक है ये काम बात करी थी बैक्टीरिया बैक्टीरिया में हमने नाम याद किये थे राइजोबिया अजोटो बैक्टर और अजोस्फाइरलम माईको रेजा में मैंने बताया कुछ फंगस थी जो गलोमस जीनश से belong करती थी उन्होंने किसके साथ में association मनाया plants की roots के साथ में association मनाया जिस association को हमने mycorrhiza कह दिया अब तीसरा यहां पे है तीसरा यहां पे है beta sinobacteria sinobacteria और sinobacteria के अंदर हमें किस-किस को पढ़ना है तो sinobacteria में सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि वह सिंबायोटिक कौन कौन सी है इंबायोसिज में कौन कौन सी है तो सिंबायोसिज में एक ही नाम याद रखना है एना बीना एक sinobacteria blue green algae है वह अजोला नाम के plant के अंदर आपको मिलती है एना बीना याद रखने हैं बेटा जैसे ऑसी लेटोरिया और नौस्टॉक और ब्लू ग्रीन अलगा आप इनको कैसे इस्तमाल कर सकते हो तो बेटा जैसे कोई paddy field है मतलब रही पर दान की खेती हो रही है तो उस दान की खेती में आपने सुना होगा कि जब भी खेती सुना क्या देखा भी होगा जहां पर भी paddy field होगा वहां पर क्यंकर पानी का सबसे ज़्यादा इस्तमाल किया जाता है इसका water का सबसे ज़्यादा इस्तमाल किया जाता है उस खेत में अक्सर पानी भरा रहता है बेटा चेThis question तो जहां पे आपको water मिलेगा वहां पे इन साइनो बैक्टिरियाज की growth बहुत अच्छी हो सकती है तो मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये काम करेगा ये किस तरीके से बेटा काम करेगा ठीक है ध्यान से समझेगा मेरी बाता ये देखिए ये खेत है जिसमें पैडी भी लगी हुई है और पानी भरा हुआ था उसमें ये ग्रीन ग्रीन सी जो आपको दिख रही हूँ वो साइनो बेक्टिरिया है ब्लू ग्रीन धा है तो ये क्या गरेगे जब पानी यहां से सूख जाएगा ऐसा थो नहीं कि प्रोलांग पूरे साल भर भरा रहेगा यहाँ पानी जब पानी सूखेगा तो ये सब अलगी नीचे बैठ जाएगी महाँः जमीन पे और मुल्स आपर सॉइल पे जाकर यह डिकंपोज होना शुरू करेगे उसका किल दिकंपोजिशन चलू हो जाएगा और डिकंपोजिशन होने की वज़ेश है वहाँ पे soil पे उसका decomposition होने की वज़े से वहाँ पे उसके अंदर जो nutrients थे वो उस soil को enrich कर देंगे और soil की fertility को बढ़ा देंगे तो इसने क्या किया ध्यान से देखिएगा मेरी बात यहाँ पे देखिए यह फिल्ड था agriculture फिल्ड था इसमें यह पानी भरा हुआ था इसमें पैडी लगी हुई है मतलब धान लगी हुई है और उस पानी में क्या हुआ है यह आपको algae grow करती हुई नजरा रही है तो जब पानी absorb कर जाएगा तो यह algae नीचे settle हो जाएगी और यह organic पात अच्छी हो जाएगी इसी तरीके से मैंने आपको बताया trichoderma का बोल रहा हुँ मैं माइकोरिजा की बात कर रहा हूं था है माइकोरिजा किस तरीके से काम करता है तो देखिए यहाँ पे comparison दिखाया गया है यहाँ पे आपको comparison दिखाया गया है दो प्लांट्स के बीच में जिन में आपको एक में माइको रिजा मिलेगा एक में माइको रिजा नहीं मिलता तो देखिए यहां पे इन्होंने दो रूट्स ली हुई है बिटा इधर वाली में कोई माइको रिजा नहीं था उधर माइको रिजा थी जहां पे माइको रिजा थी आपने देख पा रहे ह हो वहां पर रूट की ग्रोथ बहुत ज़्यादा हुई है और जितनी स्ट्रांग रूट होंगी या जितनी डेंस रूट होंगी उतनी ही अच्छी डवलप्मेंट उस प्लांट की हो पाती है तो जिसकी जिसकी अंदर माइकोरेजा present है, वहाँ पे उसकी root का आप देखिए, इतना बड़ा सा एक network बना दिया है, हाइफी ने जिसकी वज़े से क्या होगा उस plant की growth बहुत अच्छी हो पाएगी बेटा उस plant की growth देखिए कितनी अच्छी हो रही है, यह वाला plant है इसके अंदर mycorrhiza है और यहाँ पे mycorrhiza नहीं है तो इसमें dense network है तो आप आप देख पा रही हो इसके उपर ज़्यादा अच्छी खेती है या इसकी growth इसके मुकाबले कितना denser है यह plant इधर वाला plant इसके मुकाबले कितना denser है उसके उपर आप देख रहे हो